सब्सक्राइब करें एसन टेक्निकल चेनल को और प्रेस करें इस बेल आइकोन को ताकि आपको मिल सके वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हेलो फ्रेंज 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 आज की सब्सक्राइब हम समझने वाले हैं mcb mccb mpcb mrccb क्या होता है इनमें क्या difference होता है basically देखा जाये तो सभी ही circuit breaker होते हैं जिनका काम हमारा circuit को protect करना होता है but basically इनमें कुछ function different होते है जो हमें पता होना चाहिए इनमें क्या difference होता है और किसे कहां पर use करना चाहिए तो आज को सब्सक्राइब हम यही समझने वाले हैं इनमें क्या difference होता है चलिए start करने से पहले हम इनके full form समझ लेते हैं फिर start करते हैं इनमें क्या difference होता है सबसे पहले MCB को देखा जाता है MCB का full form होता है miniature current circuit breaker MCCB का नाम समझा जाता है molded case circuit breaker MPCB का नाम समझा जाता है motor protection circuit breaker RCCB का नाम समझा जाता है तो होता है residual current circuit breaker या जिसे ELCB भी कहा जाता है तो यह तो वह इनके full form अब हम स्टार्ट करते हैं इन में का difference होता है सबसे पहले हम इनके protection समझते है तो सबसे पहले हम protection में समझते है overload protection तो overload protection पहले होता क्या है यह समझ लेते है जिसा हमारी जो MCB 6A की है जो MCCB 125A की है इसी तरह RCCB 40A की है और जो MPCB 16A की है तो यह इनकी rating से जादा current इनसे flow होता है सबसे 125A है 125A से जादा current जब flow होगा तो यह इसकी overload की condition कहलाएगी तो overload protection में होता है या नहीं यह समझ लेते है तो overload protection basically देखा ज़रो सभी में होता है बट कुछ difference होता है क्या difference होता है यह समझ लेते है जैसा हमारी MCB है इसका full load current कितना है 6A तो यह यह C type की MCB है तो 6A that means C type की MCB में function क्या होता है 3-5 time ampere यह इससे current जाएगा तो यह 0.04 to 5 second में trip हो जाएगी तो यह इसमें overload protection होता है और जो fixed होता है that means जितने की MCB है उतना fixed होगा वही रही बात MCCB की तो इसमें भी overload protection that means होता है बट इसमें क्या होता है variable होता है variable क्यों होता है यह खेर इसमें नहीं दिया गया है बट जो standard quality की MCCB होती है उसमें इस तरह क्या आप that means भी button दिया गया होता है जिससे आप जितने setting करना चाहे उसमें सेटिंग पर आपकी जो MCCB है वहाद trip होगी suppose 125 A की है इसमें आप जो button होगा उससे आप manually suppose चाहते है 100 A पर 110 A पर trip हो तो आप उसमें manually set कर सकते है that means इसमें variable होता है वही MPCB में भी variable होता है जिससे आप देख सकते है जो MCB है MPCB है जो की काफी काम होता है जब भी phase or neutral के बिच में इतना difference होगा तो यह trip होगी रही बार 40 A पर trip होने की तो यह fix नहीं होता है इंपर के इसाब से फिक्स्ट नहीं होता trip तो होगी hot गर्म होने पर बार 40 A पर trip होगी यह fixed नहीं है जनसली यह difference नहीं होगी फेस और न्यूटरल के बिज में जितना जब भी 30 मिलियंपेर का डिफरेंस होगा तो हमारी RCCB ट्रिप होगी चलिए अब बाद आती है शौर्ट सर्किट पोटेक्शन की तो शौर्ट सर्किट पोटेक्शन बैसिकली हमारी जो MCB होता है रही बात MCCB की तो MPCB की तो MPCB भी हमारा शौर्ट सर्किट की कंडिशन में ट्रिप होगा जब इसमें भी शौर्ट सर्किट पोटेक्शन होता है रही बात हमारी RCCB की तो इसमें भी शौर्ट सर्किट पोटेक्शन होगी बड़ कया क्यों ट्रिपवी जब भिए फेस टू निूटरल ट्रिप्टि अचोट होगा तो क्या होगा इसमें जो डिफरेंस है वो 30 milliseconds से ज़्यादा होगा जब भिए 30 cock में याие प्रिक्जाथ ज़्यादा्ज होगा तो यह कहीं बहुत क्यों बहुत है पर आधुट करते है अ में आर्थाफाल्ट प्रोटेक्शन नहीं होता है यदि किसी को शौक लगता है तो उस कंडिशन में यह ट्रिप नहीं होगी रही बात MCCB कि रही इसमें भी आर्थाफाल्ट प्रोटेक्शन हमें नहीं मिलता है रही बात MPCB कि इसमें भी हमें अर्थाफार्ड प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा यदि हमारे किसी को शोक लगता है तो उस कंडिशन में यहां ट्रिप नहीं होगी और RCCB में यही इसका बेनफिट होता है अर्थाफार्ड प्रोटेक्शन मिलता है जिदे किसी को कोई shock लगता है या किसी को कोई current लगता है तो उस condition में हमारे RCCB trip होगी और किसी को shock से prevent करेगी चले रेटिंग देखी जाए market में कितने rating तक available है तो जो हमारी MCB होती है वो market में 0.52, 63 A, या 100 A की available है इसके अलावा जो हमारी MCC-B होती है ये जनरली 63 कोई कि ज़्यादा रेटिंग के लिए यूज की जाती है और ये MCC-B का ही बड़ा रूप होता है 63 एंपेर से लेके तो 1000 एंपेर या 3000 एंपेर तक भी इससे यूज किया जाता है तो जनरल इसकी रेटिंग 63 to 1000 Ampere तक होती है इसकी रेटिंग जनरल नहीं देखा तो ये भी Motor Protection Relay होता है तो इसकी रेटिंग भी 63 या 100 Ampere तक मार्केट में अवेलेबल है और जो RCC भी है ये भी 63 Ampere तक ही अवेलेबल 100 Ampere की भी आपको मार्केट में मिल सकती है चलिए अब हम समझ लेते हैं Under Voltage या Face Failure Protection यदि हमारी जब कोई Face Fail होता है या Face में That Means Voltage कम ये जाता है तो ट्रिपिंग आती है या नहीं तो MCB में Face Failure या Under Voltage पर कोई ट्रिपिंग हमें नहीं मिलेगी रही बात जो हमारी Face Failure के पर ट्रिपिंग हमारे MCCB में मिल सकती है और रही बात MPCB में तो इसमे Face Failure या Under Voltage Protection हमें मिलेगा That Means दोनों में Face Failure या Under Voltage Protection हमें मिलता है RCCB में हमे Face Failure या Under Voltage Protection नहीं मिलता है चलिए अगली बात करते हैं Shunter Trip Shunter Trip होता क्या है Shunter Trip basically जब दिखा जाए तो हमारे MCCB जो होता है इसमें Shunter Trip Option होता है यदि हम इसे Push Button लगाकर On or Off करना चाहे तो इसे कर सकते है जनरल इसे MCCB में नहीं दिया गया है बट Other Type जो MCCB होती है उसमें Shunter Trip का Option होता है हम इसे Push Button लगाकर कहीं दूसरे प्लेस से On or Off कर सकते है MCCB में, MPCB में और RCCCB में Shunter Trip Option नहीं होता है चलिए आप समझते हैं Connection में Neutral Required है या नहीं That means इसमें Connection करने के लिए हमें Neutral की जरूरत होती है नहीं तो MCB में हमें Connection करने के लिए Neutral की जरूरत नहीं होती है Direct हम Face Connect कर सकते है MCCB में और Neutral की Requirement नहीं होती है MPCB में और Neutral की Requirement नहीं होती है यदि हम Neutral Direct बेदे तो कोई Problem नहीं होती है बट RCCCB में Neutral की Requirement होती है क्योंकि ट्रिपिंग काई पाती है जब भी फेज और नूटल के पीछ में करेंट का डिफरेंट 30 मिली एमपेर होगा तो यह है ट्रिप होगी जिसमें कनेक्शन करने के लिए हमें नूटल का कनेक्शन इसमें करना होता है चलिए अब पॉल की बात आती ही कितने पॉल की यह market में available होती है तो यह हमारे MCB होती है यह हमें market में single पॉल, double पॉल, three पॉल, four पॉल that means single to four पॉल टक market में available है रही बात MCCB की तो यह काफी जादा पावर के लिए use की जाती है तो generally three पॉल यह four पॉल में ही available होती है MPCB हमाई 3-POL में और 4-POL में मिल सकती है रही बात RCCB के तो 2-POL में और 4-POL में मिलती है Single Face के लिए यूज़ कर रहे है तो 2-POL और 3-POL के लिए यूज़ कर रहे तो 4-POL 3-POL के एक Neutral के तो ये 2-POL में मिलती है अब किसे कहां पर यूज़ किया जाता है तो MCB को normally हम हमारे घरों में commercial में industry में सबी जगा यूज़ कर सकते है रही बात MCCB के तो इसे जनरली हम commercial में और industry में यूज़ करते है जहां पर भी ज़्यदा load होता है उससे control करने के लिए हम MPCB का connection करते है और रही बात MPCB के देशनल जनरलिया मोटर प्रोटेक्शन के लिए जिसे नाम ही दिया गया है मोटर प्रोटेक्शन सर्किट बेकर तो मोटर को प्रोटेक्शन करने के लिए यूज करते हैं इसे इंडस्ट्री में यूज किया जाता है और RCCB को में हमारे घरों में भी यूज कर सकते है कमर्शियल भी यूज कर सकते है और इंडस्ट्री में भी यूज कर सकते है अब रही बात टेस्ट बटन की हम चेक करने के लिए टेस्ट बटन इसका यूज कर सकते है या नहीं एटमेस, हमारी जो कॉम्पोनेट वो सही है , यह नहीं से चेकर ने कि लिए टेस्ट बटन दिया गया होता है तो हमारी जो MCCB होती है उसमें टेस्ट बटन नहीं दिया गया होता है इसे टेस्टिंग के लिए MCCB में दिया गया होता है टेस्ट बटन बट हमें इसे नॉर्मल ज़्यादा दबाना नहीं चाहिए जब लोड होता है लोड पर इसमें connection हो जाएगा तो ही काम करेगा हाला कि MCCB का तो ओफ लोड पर भी काम कर जाएगा रही बात MPCB की तो MPCB में भी हमें टेस्ट बटन दिया गया होता है फिर इस MPCB में टूड गया है जनरल हम यहाँ पर दबा कर चेक कर सकते ही ट्रिप होगी हमारी MPCB सही है या खराब है रही बात RCCB की तो इसमें भी टेस्ट बटन दिया गया होता है बट नॉर्मली इन जनरल क्या होता है जब भी इसमें कनेक्शन किया गया होता है तो ही यह हैं ट्रिप होती है आफ लोड पर ट्रिप नहीं होती हमारी जो MCCB यो offload पर भी trip हो जाती है अब इनकी cost समझ जाए तो इसकी cost ख़ब से ज़्यादा कम इसकी cost होती है और इसकी cost काफी high होती है क्योंकि high voltage high load के लिए use करते है इसलिए इसकी cost काफी ज़्यादा होती है रही बाद MPCB की तो इसकी cost ख़ब काफी ज़्यादा होती है as compared to MCB and RCCB और RCCB की cost भी medium होती है यह में सबसे कम cost होती है MCB की उससे दोड़ ज़्यादा होती है RCCB की इससे ज़्यादा होती है MPCB की और सबसे ज़्यादा cost होती है MCCB की तो उसे कमेंट्स हम जरूर पूशिए हम पूरी कोशिश करेगा उसका जवाब दे सके तो फेंट्स आज के लिए इतना ही Thanks फेंट्स